सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म डंकी पिछले गुरुवार थिएटर्स में रिलीज हुई थी। पठान और जवान के बाद इस साल शाहरुख की इस तीसरी फिल्म से जनता को बहुत उम्मीदें थी। ऊपर से शाहरुख पहली बार बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्में देने वाले राजकुमार हिरानी के साथ काम कर रहे थे। डंकी रिलीज हुई तो क्रिटिक्स से इसे मिला जुला रिस्पांस मिला, मगर इमोशनल कहानी वाली इस फिल्म को अपने हिस्से के दर्शक खूब मिलने लगे और जिससे बॉक्स ऑफिस पर पहले ही दिन से इसकी सॉलिड कमाई हो रही है। थिएटर्स में एक हफ्ता पूरा कर चुकी शाहरुख की इस फिल्म ने एक सॉलिड कलेक्शन जुटा लिया है। डंकी शाहरुख के इस साल आई पिछली दो फिल्मों से बहुत अलग है। इसमें एक्शन नहीं है, हीरो को तगड़ा दिखाने वाले मोमेंट्स की भी कमी है। फिल्म की कहानी का सारा फोकस एक इमोशनल ड्रामा पर है। ये ड्रामा फैमिली ऑडियंस को खूब भा रहा है और परिवार के साथ फिल्म देख रहे थिएटर फिल्म देख रहे दर्शक थिएटर से खुश होकर लौट रहे हैं। फैमिली ऑडियंस बॉक्स ऑफिस पर भी दमदार बना दिया है। रिपोर्ट ऑफिस पर करीब 9 से 10 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। सेकंड एल के हिसाब से मंगलवार को फिल्म ने इंडिया में ग्यारह पॉइंट छप्पन करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था और इसकी कमाई 141 करोड़ से ज्यादा हो गई थी। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.